सबसे पहले सर नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। डॉक्टर साहब, एक वीडियो में आपने हमें बताया था कि लोग आजकल जिस तरीके की दवाइयों का इस्तेमाल करते हैं इरेक्शन के लिए, वो कई बार उल्टे असर दिखा सकती है। तो आज मैं चाहूँगी कि आप हमारे दर्शकों को विस्तार में बताएं कि क्या दवाइयाँ हैं, कितने घातक परिणाम दे सकती है।
ऐसा है कि दवाइयाँ तो बहुत तरह की हैं और बहुत सी दवाइयाँ सेक्सुअल एक्टिविटी पर जिसको इफ़ेक्ट करती है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन है क्या कि अलग अलग, अब मैं ज़रा बता दूं कि कुछ दवाइयाँ ऐसी हैं कि जो लोग अपनी जिसको कहते हैं सेक्सुअल डिज़ायर को बढ़ाने के लिए, सेक्सुअल एक्टिविटी को बढ़ाने के लिए, पेनिस को लंबा करने के लिए, इस तरह की चीज़ों के लिए कुछ दवाओं का इस्तेमाल करते हैं। उसमें दो तरह की दवाएं हैं। जो हम लोगों का एलोपैथिक मेडिसिन है तो उसमें जैसे सिल्डेनाफिल है और tadalafil is a common drug जो कि सेक्सुअल एक्टिविटी बढ़ाने के लिए, पेनिस के को टाइट करने के लिए सिर्फ इसका काम वही होता है, the penis should be sufficiently rigid to have that sexual intercourse. अब है कि यंग लोग जो हमारे होते हैं वो लोग को लगता है अरे ऐसे तो टाइट होता है, तो नहीं और बढ़िया से टाइट होए तो सिल्डेनाफिल खा लेंगे जिसको वियाग्रा कहते हैं, टैजल खा लेंगे जिसको टेडलाफिल कहते हैं, तो और ज़्यादा कुछ होगा। नहीं, ऐसा कुछ होता नहीं, ऐसा कुछ होता नहीं। कभी कभी सब करने से उनका पेनिस यदि टाइट हुआ तो वो रिसीडे नहीं करता है, बाद में वो एक डेंजरस स्थिति आ जाती है, पेनिस का एंगॉर्जमेंट हो जाता है। और पेनिस जो है पहले तो ब्लड फिल होने से ना पेनिस टाइट होता है और फिर ब्लड अपने आप बैक हो जाता है। तो अब ऐसी स्थिति में जब टू मच ऑफ इस तरह की चीज़ें खा लेते हैं जो सेक्स बने वो पेनिस पर डायरेक्ट एक्ट करता हो, तो वो ब्लड सर्कुलेशन बैक होता है नहीं, पेनिस एकदम रिजिड हो जाता है। इसको हम लोग कहते हैं प्रायपिज्म, एकदम लकड़ी की तरह टाइट हो जाता है और पेनफुल हो जाता है। कभी कभी लोग यूज़ करते हैं आजकल, हाँ, पेनिस के रिजिडिटी बढ़ाने के लिए इंजेक्शन भी होता है, हम लोग पापावेरिन इंजेक्शन, लेकिन वो बहुत डॉक्टरी सलाह के साथ और प्रॉपरली लेने की ज़रूरत है। और उसका अमाउंट होता है, हाँ, वो पापावेरिन, फेंटोलामिन, ये सब दवाएं मिला करके बाइबिक्स, ट्राइमिक्स हम लोग इंजेक्ट करते हैं पेनिस के रूट पर, तो so that it causes rigidity and gives them satisfaction. अब कोई आदमी बिना, अभी कुछ दिन पहले एक मरीज आए, कहीं चले गए, वो पॉइंट टू मिलीलीटर देना था पापावेरिन, वो भाई जी टू मिलीलीटर मार दें, अब उनको हो गया प्रायपिज्म। अब प्रायपिज्म यदि हो गया तो उसको ठीक करना आफत की चीज़ है। और ठीक होने के बाद भी क्या होता है, फिर उनको इम्पोटेंसी हो जाती है। वो पेनिस फिर टाइट ही नहीं, क्योंकि पूरा पेनिस जैसे कहीं पर घाव हो गया और घाव होने के बाद ठीक होता है तो वहाँ स्कार बन जाता है। कोई भी घाव हो ठीक होगा तो स्कार बन जाएगा सब जगह, कहा भाई घाव के दाग हो गया, तो पूरे पेनिस में स्कार बन जाता है, फाइब्रोसिस हो जाता है। अब पेनिस उस लायक रहता ही नहीं है कि वो रिजिड हो। इसलिए ये सब चीज दवा का सेवन बिना डॉक्टरी सलाह के सही नहीं ये करना चाहिए। अब आइए कि इम्पोटेंसी करने वाली और सदा, ये डेंजर ग्रुप को पहले ही मैंने बता दिया कि ये सब सुइया ले लिया, दवा गोली खा लिया कि हमारा सेक्सुअल एक्टिविटी बढ़ेगा, हाईली डेंजरस, बिना डॉक्टर की सलाह के लेना चाहिए। अब आइए दूसरी दवाएं जो अफेक्ट कर सकती हैं, जैसे कि डायबिटिक है तो एंटी डायबिटिक ड्रग्स बहुत सा खाने पर जो है पेनिस का इरेक्शन कमज़ोर हो जाता है। सबसे बड़ा चीज़ है बीटा ब्लॉकर्स, जिनको हाइपरटेंशन है तो हाइपरटेंशन में खाते हैं बीटा ब्लॉकर्स, वो बहुत सी दवा है बीटा ब्लॉकर दवाएं, उनके खाने से धीरे धीरे ये सेक्सुअल मतलब पे, पेनिस की रिजिडिटी घटती चली जाती है। और मैं बता दूं, भांग खाने वाला आदमी मिजाज बना रहेगा, उसको कूदते फांदते रहेगा, but his sexual activity will not be good. Last but not the least, इतने कम समय में बताऊंगा, अल्कोहल। अल्कोहल एक ऐसी चीज है जिसके बारे में क्लियर कट लिखा हुआ है, it increases the desire but takes away the performance. वहीं पर युवा लोग क्या करते हैं, देखते हैं कि ला डिजायर तो बढ़ गया एकदम, दारू पी के मस्त हैं, लड़की के साथ अपना फ्रेंडशिप जो है जिसके साथ है उसके साथ जा रहे हैं, लेकिन मालूम हुआ हमको तो परफॉर्मेंस नहीं है। उस समय डबल एजेंट क्या करते हैं लोग, अरे नहीं है तो सूंघते हैं ये सब ओपियाइड ड्रग्स, जो ड्रग एडिक्शन जो करता है, सूंघते हैं कि उससे भी बढ़ जाए तो लगता है इससे भी पूरा नहीं हुआ। एक तरफ तो उत्तेजना फैल गई आपके मन में अल्कोहल के चलते और ओपियाइड के चलते, और दूसरी तरफ जो टारगेट ऑर्गन है उसमें रिजिडिटी आया ही नहीं।
तब कभी सुइया का सेवन कर देंगे, कभी गोली फिर वही फाँक लेंगे कि साहब टाडालाफिल सिल्डेनाफिल, तो मामले ख़त्म है उनका, सब गड़बड़ हो जाता है। इसलिए ये सब चीज़ें युवाओं को सोच समझ कर लेनी चाहिए, चाहे अवॉइड करना चाहिए। इससे बढ़िया तो तुम करो ना भाई, सेक्सुअल डिज़ायर को बढ़ाना है और एक्टिविटी बढ़ाना है तो योगा करो, प्राणायाम करो, ये करो, उसके कई तरह के रूप हैं, उससे तुम ज़्यादा मजबूत होगे रादर देन ड्रग्स लेने के। और मिडिल एज के आदमी को ये समझना चाहिए कि if he is diabetic, if he is hypertensive, he has got heart problem और था, उसके लिए जो बहुत तरह की दवाइयाँ आप खाते हैं तो उसके वजह से सेक्सुअल एक्टिविटी कम होगी। तीसरी चीज एंटी डिप्रेसेंट, साइकोटिक मरीज, साइकाट्रिस्ट का जो के यहाँ जो, जो मरीज जाते हैं ना, जो साइकाट्री वाले सिजोफ्रेनिया हो जो, उसके लिए जो दवाइयाँ देते हैं, चाहे एंटी डिप्रेसेंट दवाइयाँ जो कॉमन है, उसके चलते भी जिसको कहते हैं सेक्सुअल डिज़ायर उजायर तनी तो कम हो ही गई, और साथ साथ वही पेनिस में जो रिजिडिटी होना चाहिए वो घट जाती है।
जी।